हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सब लोग अच्छे से होंगे। तो आज की इस Video में हम देखेंगे कि कैसे हम अपने mobile phone के कैलकुलेटर में profit percentage निकाल सकते हैं अगर हमें cost price और selling price का पता हो। तो ये एक टू स्टेप प्रोसेस है। पहले स्टेप में हम क्या करेंगे कि फॉर एग्जांपल हमारे पास cost price है 35, ओके, और हमारे पास selling price है 50। तो पहले स्टेप में हम selling price को माइनस करेंगे cost price से। तो selling price थी 50, हमने इसको माइनस किया cost price से जो कि है 35, और हमने इक्वल का बटन प्रेस किया तो हमारे पास आंसर आया 15। सो दोस्तों ये 15 जो है ये हमारा प्रॉफिट है, ये हमारा पहला स्टेप है। अब दूसरे स्टेप में हमने profit percentage पता करना है। ओके, सो अब इस 15 को हम डिवाइड करेंगे cost price से और मल्टीप्लाई कर देंगे 100 से। ओके, तो हमने यहाँ लिखा 15, इसको हम डिवाइड करेंगे cost price से। सो दोस्तों cost price हमारे पास थी 35, सो हम यहाँ लिखेंगे 35। ओके, और फिर हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे 100 से और फिर हम इक्वल का बटन प्रेस करेंगे। तो दोस्तों ये हमारा फाइनल आंसर है। तो 52.85 जो है वो है profit percentage. तो अगर आप इसको लिखेंगे पेपर पे तो ये होगा 42.85%। तो ये हमारी profit percentage है। सो दोस्तों इस तरह आप अपने mobile phone के कैलकुलेटर में अगर आपको cost price और selling price का पहले से पता है तो आप इजीली profit percentage निकाल सकते हैं अपने mobile phone के कैलकुलेटर को यूज़ करते हुए। सो दोस्तों अगर आपने इस Video में कुछ सीखा हो तो प्लीज़ इस Video को लाइक कीजिएगा, चैनल को Subscribe कीजिएगा। Thank you very much.